नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं Jyotish Zara Hat Ke, मैं हूं आपके साथ आपका astro फ्रेंड संतोष संतोषी। हमारे आसपास बहुत सारे ऐसे व्यक्तित्व के लोग होते हैं जिनके रक्त में किसी को धोखा देना, ठगना बहता रहता है। बुद्धिमान समझदार लोग पहचान जाते हैं और जो भोले होते हैं वो फंस जाते हैं। आज हम दोनों तरह के चीटर्स, ठगी के शिकार करने वालों के बारे में बताएंगे। कुछ बाहरी लक्षण भी देने की कोशिश करेंगे। जिससे आप उनको जज कर सकें, उनको पहचान सकें और भविष्य में किसी भी प्रकार की ठगी के शिकार होने से बच सकें। कई बार बच्चे भी माता-पिता को ठग लेते हैं। ठगी, चीटिंग धन के परिप्रेक्ष्य में भी आता है। तो दोनों परिप्रेक्ष्य पकड़ता हूं, रिश्ते का भी और धन का भी। अब यहां समझने की जो मूल बात है वो ये है कि ज्यादा बड़ा ठगी कौन सा वाला है, रिश्ता वाला या पैसा वाला। मुझे जहां तक लगता है कि दोनों अलग विषय नहीं हैं। पैसे से ठगेंगे तो भी रिश्ता शर्मसार होगा और रिश्ते से ठगेंगे तो रिश्ता तो बिखरेगा ही। बट मेरा शोध, मेरी बातें अलग रहेंगी। इसे समझना होगा बेहद गहराई के साथ। जो ठग होता है वो देखने में तो हम आप जैसा ही रहेगा, बस विचार और क्रियाएं अलग रहेंगी। अब ओवरऑल हम आपको ग्रहों की तरफ से समझाने की कोशिश करते हैं। विचार और क्रिया, चंद्रमा और तृतीय भाव, ध्यान दीजिएगा।
मंगल षष्ठेश और द्वादशेश, मंगल षष्ठेश और द्वादशेश का किसी भी तरह का संबंध व्यक्ति को ठग बना ही देता है। ये जनरल शोध है और व्यक्तिगत शोध है। मंगल षष्ठेश और द्वादशेश व्यक्ति को ठग बना ही देता है। इसमें दोष और तब बढ़ जाता है जब छठे और बारहवें का स्वामी स्वयं मंगल हो या फिर शनि हो, स्वयं मंगल हो या फिर शनि हो तो दोष बढ़ जाता है। ऐसे लोग जमीन जायदाद, रिश्ता, प्रेम, मोहब्बत हर जगह धोखे के लिए तत्पर रहते हैं। लेकिन ये तो कुंडली देखकर पता चलेगा। तो ऐसे लोग जो हमारे मित्र वो हैं कि ज्योतिष की बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है कि षष्ठेश और द्वादशेश समझ पाएँ, कुंडली देख पाएँ बेसिक, ऐसे लोगों के लिए हम इन्हीं योगों के वजह से बाह्य शरीर में जो लक्षण डेवलप होते हैं उसका परिचय करा देते हैं। छठे और आठवें भाव का, छठे और बारहवें भाव का स्वामी अगर शनि या मंगल है तो चेहरे पर चोट का निशान कंफर्म है, एनीवेयर ऑन फेस, ये होना ही होना है। दस चीटर्स पकड़िएगा, आठ या नौ के चेहरे पर चोट कट मिलेगा ही मिलेगा। यह योग स्त्री और पुरुष दोनों में समान रूप से अप्लीकेबल है, लागू है, समान रूप से लागू है। आप इसमें कुछ कर नहीं सकते। मैं एक बात हमेशा आप लोगों से कहता हूं, भोग भोगना ही पड़ता है, याद रखिएगा। तो अगर आपकी कुंडली में इस तरह का दोष है तो चेहरे पर निशान रहेगा। नंबर दो पर आता है, ऐसे लोगों के मुंह से स्मेल आती होगी।
ये सोचने वाली बात है। तो आप ताड़ सकते हैं ऐसे व्यक्ति के हाथ, अंगुलियां बहुत रूखी होंगी, सॉफ्टनेस नहीं होगा, सॉफ्टनेस नहीं होगा, बहुत रूखी होंगी। ऐसे लोग बहुत ज्यादा एग्रेसिव, एंथुसियास्टिक नहीं रहते हैं, डल रहते हैं, कुछ मलिच्छपन रहता है, गंदा रहने का शौक रहता है, और पैर तो इतने गंदे रहेंगे कि आप कल्पना नहीं कर सकते। इसका मतलब बृहस्पति का भी सपोर्ट कम मिलता है, बृहस्पति भी कम सपोर्ट दे पाता है। क्या उपाय किया जाए, ये बहुत बड़ा एक प्रश्न उठता है कि प्रयोग क्या किया जाए। प्रयोग के लिए बहुत छोटा सा हम आपको बताते हैं। किसी भी शनिवार के दिन जिसके भी ये लक्षण मिले, आपका बेटा है, पति है, भाई है, पिता है, कोई भी है, किसी को ठगने ना पाए, एक नारियल गौमूत्र से छिड़क लीजिए और सर से उल्टा वारिए एंटी क्लॉकवाइज, और ले जा करके किसी बहते जल में प्रवाहित कर दीजिए। बहता जल ना हो तो किसी भी पेड़ पौधे के नीचे रख सकते हैं। बहुत शुक्रिया, आभार आप लोगों का। दिनांक 27, 28, 29 जो कलकत्ता का टूर था वो पोस्टपोन्ड हो गया है, तो स्टाफ से बात करके या व्हाट्सएप करके जानकारी ले सकते हैं। हमें अनुमति दीजिएगा, आप खुश रहिएगा। नमस्कार।